ABPS NEWS.
नमस्कार, आप देख रहे हैं ABPS न्यूज़। मैं शिल्पी त्रिपाठी एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ हमारे खास कार्यक्रम विधायक जी चले गांव की ओर में। आज हमारे साथ हैं औरैया से भाजपा विधायक रमेश चंद्र दिवाकर जी, जो कि अपने क्षेत्र से पहली बार विधायक हैं और पैंतीस हज़ार आठ सौ पैंतीस वोटों से जीते हैं। आइए उनसे बात करते हैं गांव के विकास को लेकर। विधायक जी, आपको बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
विधायक जी, आज के समय में जो ग्राम पंचायत की स्थितियां हैं उसको लेकर आप क्या कहना चाहेंगे?
ग्राम पंचायत की स्थितियां पहले से जो पहले की सरकारें रही उससे वर्तमान सरकार में बहुत अच्छी स्थितियां हैं। ग्राम विकास के लिए जो भी धन आवंटित किया गया, जो पहले खर्च नहीं होता था, अब वो नीचे तक खर्च हो रहा है। और आवास की व्यवस्था, राशन कार्ड की व्यवस्था, जो मूलभूत ज़रूरतें हैं, मेडिकल की व्यवस्था, शिक्षा की व्यवस्था, सड़क की व्यवस्था, बिजली की व्यवस्था, जो गांव तक सुरक्षा की व्यवस्था, गांव तक का जो विकास है वो बहुत तेज़ गति से हो रहा है।
कितनी गति से हो रहा है सर?
तेज़ गति से।
तेज गति से हो रहा है। जैसे कि सरकार बनने के टाइम से टाइम पे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने कहा था कि गड्ढा मुक्त प्रदेश बनाने के लिए, लेकिन आज भी बहुत से ऐसे गांव हैं जहां पे गड्ढे बहुत सारे हैं। वहां पे जब बारिश होती है तो पानी भर जाता है।
अभी तो बारिश हुई नहीं है, जब से ये गड्ढा मुक्त,
जब से योगी जी की सरकार बनी है।
हाँ, तब से ज़्यादा बारिश से जब गड्ढा मुक्त सड़कें हुई उसके बाद जो थोड़ी बहुत बारिश हुई है, लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ 80 परसेंट गड्ढा मुक्त सड़कें हो चुकी हैं, आप स्वतः जाके देख सकते हैं।
जी विधायक जी, जो और बहुत से सर्वे के बाद ये पता चला है कि जो गांव में जो ग्राम प्रधान होते हैं वो गांव का विकास कराना चाहते हैं, लेकिन उन तक फंड नहीं पहुंच पाता है। इसकी क्या इसका क्या कारण है?
ये कारण पिछली सरकारों की देन है, जो भ्रष्टाचार की उनकी आदत पड़ गई थी, अब वो भ्रष्टाचार नहीं कर पा रहे हैं, उन पर सख्ती हो रही है, एफआईआर भी हो रही है और गांव तक विकास पहुंच रहा है।
गांव में जो स्कूल हैं उनकी स्थितियों के बारे में आप क्या कहेंगे?
पहले से बहुत बेटर है।
पहले से बहुत बेहतर हो गई। क्या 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 बेहतर हो गई?
बेहतर ये हो गई कि टीचर समय से जाते हैं, जो पहले टीचर समय से नहीं जाते थे, बच्चे भी समय से आते हैं, चूँकि उनको जो माननीय योगी जी ने जो ड्रेस वितरण की है उससे एक उनका लुक अच्छा हुआ है, तो बच्चों को भी वो ड्रेस पहन के गए तो अच्छा लगता है उनको। खाने व्यवस्था, बस्ता व्यवस्था, जूता मोजा की व्यवस्था, ड्रेस की व्यवस्था और अच्छा फर्नीचर, जो कभी बच्चे नीचे बैठते थे, ज़मीन पर बैठते थे, जो जो विद्यालय में बाउंड्री नहीं थी उनकी बाउंड्री हो रही है।
कहने का मतलब यह है कि जो टीचर कभी जब हमारा जो विधानसभा है बेहड़ क्षेत्र में ज़्यादा पड़ता है, यमुना चंबल का मैदान है, मैदानी बेहड़ी क्षेत्र है, वहाँ पर कभी भी टीचर जाते नहीं थे। अब टीचर जाते हैं, क्यों जाते हैं? क्योंकि इस समय जो गुंडा राज था उससे मुक्ति मिली है।
तो अब जो गुंडा राज है वो ख़त्म हो गया।
ये गुंडा राज ख़त्म तो ना हुआ था ना कभी होगा, लेकिन जब राजा अच्छा होता है तब क्राइम कम हो जाते हैं, जब राजा खराब होता है तो क्राइम बढ़ जाते हैं।
जैसे कि आपने कहा कि स्कूलों की जो स्थितियाँ हैं उसमें टीचर समय से जाते हैं, तो बहुत सारे सर्वे के बाद ये पता चला है कि बहुत सारे जो ऐसे गांव हैं, ऐसे स्कूल हैं, उसमें तो टीचर तो बहुत हैं लेकिन आता कोई भी नहीं, सिर्फ एक ही टीचर पढ़ाता है सारे बच्चों को।
लेकिन इसके लिए टीचर ही दोषी नहीं है, गार्जियन भी दोषी हैं कि जो अपने बच्चों को वहाँ भेजते नहीं हैं। टीचर जाते हैं, क्योंकि टीचर वहाँ गांव में जाते हैं, भ्रमण करते हैं, गार्जियन को समझाते हैं, लेकिन दोनों की नैतिक जिम्मेदारी है कि बच्चे स्कूल पहुँचें। अगर स्कूल पहुँचें तो उनकी पढ़ाई हो।
विधायक जी, हम टीचरों की बात कर रहे हैं कि टीचर स्कूल नहीं जाते हैं, बच्चे तो स्कूल जाएंगे, क्योंकि अगर बच्चे स्कूल नहीं जाएंगे तो उनका भविष्य का क्या होगा?
पहले था, अब नहीं है।
अब ऐसा नहीं है, जैसे सारे टीचर स्कूल जाते हैं। जो बात करें अच्छा विधायक जी स्वास्थ्य की, तो जो गांव में जो अस्पताल हैं उनमें साफ़ सफाई नहीं है, और जो डॉक्टर हैं वो जो वो डॉक्टर हैं वो जाना नहीं चाहते हैं, तो ऐसे में सरकार क्या कर रही है?
देखिए, ये तो बात आप मुझे समझ नहीं आती, जो पिछली सरकारों की जो गड़बड़ियां थी वो इस सरकार में नहीं चल रही। आप किसी भी हमारे क्षेत्र में, चाहे माननीय विधायक जी के क्षेत्र में आप देखेंगे साफ सफाई व्यवस्था, डॉक्टर व्यवस्था। हाँ, ये ज़रूर है कि डॉक्टर की कमी है, सरकार उसको पूरा कर रही है।
कब तक पूरी हो जाएगी?
अब ये कोई डेट नहीं बताई जा सकती आपको।
जी विधायक जी, जो और और ये जो किसानों की जो दुर्दशा है वो किसी से छुपी नहीं है, तो किसानों के लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
किसानों के लिए सरकार सब कुछ कर रही है। लाइट जो मूलभूत सुविधा है वो है लाइट, सड़क। तो जब लाइट आएगी तो निश्चित ही आप ये मानिए कि पानी की अच्छी व्यवस्था होगी, सड़क होगी तो उनकी जो फसल होगी आने जाने में सहायता मदद मिलेगी और सही समय पर मंडी पर पहुंचेंगे, उन्हें सही दाम मिलेगा, बिचौलियों से बचेंगे।
जो बिजली की बात करें तो कई प्रदेशों में बिजली किसानों के लिए फ्री है, लेकिन उत्तर प्रदेश में ऐसा नहीं है।
ये इसके बारे में मैं नहीं बता सकता, ये सरकार का निर्णय है। सरकार जो निर्णय करेगी, जो उनकी बैठक होगी, उसमें उसका जवाब मैं नहीं दे सकता आपको।
ये जो योजना चली थी मनरेगा योजना, जिसमें जो मजदूर काम करते हैं उसको एक सौ पचहत्तर रुपये मिलता है, लेकिन वही मजदूर जब प्राइवेट काम करने के लिए जाता है तो उसको तीन सौ से साढ़े तीन सौ रुपये मिलते हैं। तो ऐसे में जो मजदूर को एक सौ पचहत्तर रुपये मिल रहा है वो अपने परिवार को कैसे खुशहाल रखेगा? इस पर सरकार क्या सोच रही है, क्या निर्णय ले रही है?
ये केंद्र सरकार की योजना है और ये सही बात है कि एक सौ पचहत्तर रुपये में क्या होता है, सरकार इस पर निर्णय करेगी, जल्द निर्णय करेगी, क्या करना है उनको।
कब तक कोई
ये कोई समय सीमा नहीं है, चूँकि कैबिनेट की बैठक होगी उसमें ही होगा। क्योंकि मैं तो एक साधारण से विधायक हूँ, इसके बारे में ज़्यादा नहीं बोल सकता।
तो ये इस बात को लेकर विधानसभा में सवाल उठाएंगे?
बिल्कुल, सवाल रोज उठ रहे हैं और हमारी सरकार संवेदनशील है। सभी बाईस करोड़ की जो जनता है उसके प्रति हम लोगों सबकी जवाबदेही है। और माननीय योगी जी रात दिन उनकी कैबिनेट, विधायक और हमारा संगठन सभी चिंतित हैं कि किसान, बेरोजगार और जो भ्रष्टाचार है उस पर कैसे लगाम लगाई जाए और उस पर कार्य बहुत तेज गति से हो रहा है।
विधायक जी, आपके हिसाब से गांव में ऐसा क्या क्या होना चाहिए जो आम इंसान जो है वो खुश रह सके, खुशहाल जिंदगी जी सके?
मूल सुविधाएं होती हैं सुरक्षा, चिकित्सा, शिक्षा, सड़क, पानी, बिजली। ये मूलभूत आवश्यकताएं होती हैं गांव की और ये सारे पे सारा ये इस पर काम चल रहा है। जिन गरीबों के पास आवास नहीं है, मैं आपको बता दूं, पिछली सरकारों में पाँच साल में बारह हज़ार सिर्फ इन लोगों ने आवास दिए थे, लेकिन मेरी सरकार एक साल में बारह लाख आवास बांट चुकी है। और शौचालय की आप व्यवस्था तो देख ही रही होगी, बहुत विश्व स्तर पर ये काम चल रहा है।
बहुत बहुत धन्यवाद विधायक जी आपका। तो ये तो थे औरैया से भाजपा विधायक रमेश चंद्र दिवाकर जी, जिन्होंने हमारे सवालों के जवाब बड़ी सूझबूझ के साथ दिए और इन्होंने ये कहा है कि विधानसभा में किसानों की बात को लेकर सवाल उठाते रहेंगे। तब तक के लिए देखते रहिए हमारा खास कार्यक्रम विधायक जी चले गांव की ओर रात आठ बजे और शिल्पी को दीजिए इजाजत। नमस्कार।